तो आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं Moto G sixty four five G versus Realme twelve five G का। आपको बता दूं हमारे चैनल पे ऑलरेडी वीडियो है Moto G sixty four five G versus Realme P one की, तो अगर आपको वो वीडियो देखनी है आप जाके देख सकते हैं, चैनल पे आपको मिल जाएगी वीडियो, है ना। अब अगर बात करें आज की वीडियो की, तो आज की वीडियो में हम दोनों स्मार्टफोन्स को कंपेयर करने वाले हैं साइड बाई साइड और specs वाइज comparison करने वाले हैं कि किसके अंदर specs आपको ज़्यादा बेटर देखने के लिए मिल जाते हैं। अगर बात करें प्राइस की, तो दोनों के अंदर आपको लगभग पंद्रह सौ से दो हज़ार का डिफरेंस देखने के लिए मिल जाएगा प्राइस का। लेकिन हम देखने वाले हैं कि जो दोनों स्मार्टफोन है इसमें से हमको कौन सा बाय करना चाहिए, फिर किसके अंदर ज़्यादा अच्छे specs आपको मिलते हैं देखने के लिए। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रोहित और स्वागत है आप सभी का एक और लेटेस्ट टेक वीडियो में। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। आपके एक लाइक से काफी ज्यादा मोटिवेशन मिल जाता है। चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना ऐसी अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए। देखिए यहाँ पे मैं आपको पहले एक बात क्लियर कर दूं कि यहाँ पे मैं आज की वीडियो में हम बात करेंगे इनके डिस्प्ले के बारे में और इनके प्रोसेसर के बारे में, ये गेमिंग कैसे कर सकते हैं, कौन से स्मार्टफोन गेमिंग बेस्ट हो सकती है, कौन से स्मार्टफोन की बैटरी बेस्ट है, मतलब हम specs के बारे में बात करने वाले हैं। और उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगा कौन सा स्मार्टफोन आपको बाय करना चाहिए, कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट होगा। लेकिन जो लास्ट डिसीजन है वो आप लोगों का ही होगा, आपका मन है, आप जो स्मार्टफोन चाहें उसको बाय कर सकते हैं। मेरा काम है आपको ये बताना कि किसके अंदर आपको बेस्ट specs देखने के लिए मिल सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो। स्टार्टिंग करते हैं इन बॉक्स आइटम से, यानी कि दोनों स्मार्टफोन के बॉक्सेस में आपको क्या क्या देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि आजकल चार्जर वगैरह गायब हो रहे हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं इस चीज की। तो सबसे पहले बात करें अगर moto की, तो इसके अंदर आपको एक हैंडसेट देखने के लिए मिलेगा, एक अडेप्टर देखने के लिए मिलेगा, एक टाइप सी केबल देखने के लिए मिलेगी, एक फोन केस देखने के लिए मिलेगा, सिम इजेक्टर टूल मिलेगा और कुछ यूजर गाइड्स वगैरह देखने के लिए मिल जाएंगी। अगर वहीं पे हम बात करें realme की, तो इसके अंदर भी आपको एक हैंडसेट देखने के लिए मिलेगा, एक अडेप्टर देखने के लिए मिलेगा, एक टाइप सी केबल देखने के लिए मिल जाएगी, सिम इजेक्टर टूल मिल जाएगा, एक फोन केस मिल जाएगा और कुछ यूजर गाइड्स देखने के लिए मिल जाएंगे। तो जिसका मतलब यह है कि दोनों स्मार्टफोन में प्रॉपर चीजें आपको दी गई है, कहीं भी कुछ भी मिसिंग यहाँ पे नहीं है। और चलिए अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स के डिस्प्ले के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे moto के बारे में। इसमें आपको 6.5 इंचेस की फुल एच डी प्लस एक I P S L C D display देखने के लिए मिल जाती है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा और इसमें आपको मिलती है 560 नीट्स की पीक ब्राइटनेस और इसके साथ में आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने के लिए मिल जाएगा। अगर वहीं पे हम बात करें realme की, तो इसमें आपको 6.72 इंचेस की एक फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है। ये डिस्प्ले भी I P S L C D display है और इसके अंदर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको मिल जाएगा, साथ में साढ़े नौ सौ नीट्स की पीक ब्राइटनेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती है। अब देखिए अगर डिस्प्ले की बात करें ना, तो दोनों के अंदर ही एलसीडी डिस्प्ले है, ठीक है। हालांकि अगर आप realme को देखोगे तो शायद आपको थोड़ा बेटर देखने के लिए लग सकता है, वो इसलिए क्योंकि देखिए डिस्प्ले स्लाइटली थोड़ी सी बड़ी है। वो moto के अंदर आपको 6.5 की मिलती है, लेकिन realme में 6.72 की है, तो डिस्प्ले थोड़ी बड़ी यानी कि बड़ा साइज आपको देखने के लिए मिलेगा। साथ में यहाँ पे आपको जो पीक ब्राइटनेस है वो साढ़े नौ सौ नीट्स की मिली है, थोड़ी सी ब्राइटर है, मतलब काफी ब्राइटर है अगर हम कंपेयर करेंगे अकॉर्डिंग टू moto. तो यहाँ पे आ, मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ इन सब चीज़ों को देखते हुए कि आप ले सकते हैं यहाँ पे realme का स्मार्टफोन डिस्प्ले वाइज। तो चलिए बात कर लेते हैं दोनों स्मार्टफोन्स के एक और पावरफुल पार्ट की, यानी कि इनके प्रोसेसर की। तो moto ने यहाँ पे पहले ही कंफर्म कर दिया था कि आपको एक ऐसा प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाएगा जो कि अभी तक इंडिया में किसी स्मार्टफोन में नहीं दिया गया। तो moto के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7025 प्रोसेसर। ये जो प्रोसेसर है एक सिक्स नैनोमीटर बेस्ड प्रोसेसर और कमाल की बात यह है कि इंडिया के अंदर अभी तक ऐसा कोई भी ऐसा स्मार्टफोन नहीं आया जिसके अंदर ये वाला प्रोसेसर आपको दिया गया। ये एक पहला ही स्मार्टफोन है जिसका नाम है moto G64. अगर दोस्तों वहीं पे हम बात करें realme की, तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक का Dimensity six one double zero plus processor दिया जाता है। ये भी एक सिक्स नैनोमीटर बेस्ड प्रोसेसर है, लेकिन अभी जो नया रिसेंटली प्रोसेसर है वो ये वाला आपको मिलता है जिसका नाम है सेवन जीरो टू फाइव और इसकी बेटर परफॉर्मेंस आपको देखने के लिए मिलेगी, यानी कि इसकी परफॉर्मेंस काफी बेटर मिलेगी सिक्स वन डबल जीरो प्लस से। सिक्स वन डबल जीरो प्लस की प्रोसेसर जो परफॉर्मेंस है काफी अच्छी है, लेकिन सेवन जीरो टू फाइव के प्रोसेसर उससे भी ज़्यादा बेटर आपको परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे मैं जो विनर है और मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो करूंगा moto, क्योंकि वहां पे आपको मिलता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7025 प्रोसेसर। और चलिए अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के सॉफ्टवेयर के बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे moto के बारे में। इसमें आपको एंड्रॉइड 14 देखने के लिए मिलता है आउट ऑफ द बॉक्स और उसके साथ में आपको माई यू एक्स देखने के लिए मिल जाता है। एक्चुअली माई यू एक्स जो है ना वो इनकी खुद की एक आ, एक कस्टमाइजेशन के लिए यूआई दी गई है, है ना। हालांकि इसके अंदर कोई आपको ब्लोटवेयर देखने के लिए नहीं मिलेगा, इसके अंदर आपको प्योर एंड्रॉइड यानी कि स्टॉक एंड्रॉइड दिया जा रहा है, तो इसके अंदर कोई ब्लोटवेयर, कोई एड्स, फालतू के फालतू की एप्लीकेशन देखने के लिए नहीं मिलेगी। नीट एंड क्लीन इंटरफेस में आपको दिया जाता है। अगर वहीं भी बात करें realme की, तो यहाँ पे आपको Realme UI 5.0 देखने के लिए मिल जाएगा, साथ में एंड्रॉइड 14 आपको देखने, देखने के लिए मिल जाएगा आउट ऑफ द बॉक्स। अगर वहीं पे बात करें realme की, तो यहाँ पे Realme UI 5.0 आपको देखने के लिए मिल जाएगा आउट ऑफ द बॉक्स, साथ में एंड्रॉइड 14 देखने के लिए मिलेगा। लेकिन फर्क इतना है कि moto के अंदर प्योर और स्टॉक एंड्रॉइड दिया गया है, लेकिन यहाँ पे आपको कस्टमाइजेशन तो ज़्यादा दिए जाते हैं क्योंकि इनकी खुद की खुद की यूआई होती है, लेकिन उसके साथ में एड्स आपको दिए जाते हैं, ब्लोटवेयर दिए जाते हैं और फालतू के एप्लीकेशन भी दी जाती है, तो उसके लिए आप तैयार रहिए। हालांकि सॉफ्टवेयर दोनों स्मार्टफोन्स में एकदम लेटेस्ट वाले आपको दिए गए हैं। और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स के पावर हाउस के बारे में, यानी कि इनकी बैटरीज के बारे में। तो moto के अंदर आपको छह हजार एमएएच की बड़ी बैटरी देखने के लिए मिलती है, साथ में तैंतीस वोल्ट की फास्ट चार्जिंग मिलती है। अडेप्टर आपको बॉक्स में मिल जाएगा इसमें। अगर बात करें realme की, तो वहाँ पे पांच हजार एमएएच की बड़ी बैटरी है, साथ में फोर्टी फाइव वोल्ट की फास्ट चार्जिंग है। इसमें भी अडेप्टर आपको बॉक्स में देखने के लिए मिल जाता है। अब देखिए बैटरीज के मामले में विनर कौन है, यहाँ पे ये वेरी करता है कि भाई आप लोगों को क्या चाहिए। देखिए कुछ लोगों को चाहिए भाई फास्ट चार्जिंग होनी चाहिए ज़्यादा, तो 45 वोल्ट की आप realme में ले लीजिए। कुछ लोगों को चाहिए बैटरी बड़ी होनी चाहिए, तो छह हज़ार एमएएच की काफ़ी बड़ी बैटरी दी गई है और तैंतीस वोल्ट की फास्ट चार्जिंग है। हालांकि अगर ये फास्ट चार्जिंग थोड़ी ज़्यादा होती तो moto के अंदर तो ज़्यादा अच्छा होता। अब लेकिन यहाँ पे मैं यही बोलना चाहूँगा कि भाई आप लोगों की मर्जी आप क्या लेना चाहते हैं, लेकिन अगर मैं पर्सनली अपना ओपिनियन दूँ कि अगर मुझे खरीदना होता तो मैं खरीदता पाँच हज़ार एमएएच की बैटरी, फोर्टी फाइव वोल्ट की फास्ट चार्जिंग। आपको इनमें जो पसंद है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं और आप इसमें उसको चूज कर सकते हैं, दोनों ही सही है, किसी में कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के कैमरास के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं moto के बारे में। इसमें आपको रियर में जो प्राइमरी यानी कि मेन कैमरा मिलता है फिफ्टी मेगापिक्सल का मिलता है विद ओआईएस यानी कि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन के साथ में आपको मिल जाएगा। इसके हाथ में आपको आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस मिलता है। फ्रंट में सेल्फी के लिए सोलह मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया। अगर वहीं पे हम बात करें realme की, तो इसके बैक में आपको प्राइमरी कैमरा मिलता है एक सौ आठ मेगापिक्सल का और एक कैमरा और मिलता है जो कि दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग कैमरा है और फ्रंट में आपको आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया जा रहा है। देखिए अब यहाँ पे अगर बात करें realme में आपको बेशक जो रियर कैमरा है बहुत अच्छा दिया जा रहा है एक सौ आठ मेगापिक्सल का, लेकिन उसके साथ वाला कैमरा जो है वो दो मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है और उसके साथ में फिर सेल्फी में आपको आठ मेगापिक्सल दिया जा रहा है। लेकिन अगर वहीं पर हम बात करेंगे moto की, पचास मेगापिक्सल कैमरा बेशक है, लेकिन विद ओ I S है और साथ में आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल भी है, सेल्फी के लिए सोलह मेगापिक्सल है। तो अगर आप लोग मुझसे पूछेंगे भाई कौन सा कैमरा लें, तो भाई देखिए जो ऑन पेपर चीज़ें दी गई हैं, यानी कि जो चीज़ें लिखी गई हैं उसके अकॉर्डिंग मैं ये मानता हूँ, मुझे लगता है कि जो बेस्ट कैमरा निकल के आएगा वो निकल के आएगा moto का, क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छी चीज़ आपको दी गई है। लेकिन अगर इसके अलावा आप पूरा कंफर्म करना चाहते हैं, आपको चाहिए भाई हमको तो देखना है कि कैसे फोटोज आते हैं, क्या चीज़ें हैं, यूट्यूब पर जाइए सर्च कीजिए दोनों स्मार्टफोन्स के बारे में, काफ़ी यूट्यूबर्स आपको फोटो क्लिक करके दिखाते हैं वीडियोज़ में, आपको वहाँ से एक आइडिया लग जाएगा। फिर भी मैं यही बोलता हूँ कि एक आइडिया ही लगेगा, कंफर्म पता नहीं चलेगा, क्योंकि वो लोग फोटो जो खींचते हैं वो तो ठीक है, लेकिन उसका अपने फोन से माफ कीजिएगा अपने कैमरा से उसको रिकॉर्ड करते हैं उस वीडियो को, तो वहां पे मुझे नहीं लगता कि पूरी क्लियरिटी आपको मिलती है, लेकिन फिर भी कुछ आइडिया आपको वहां पे लग जाएगा, आप उसको ले सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको ये जानना है कि specs वाइज कौन सा बेटर है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा specs वाइज आप ले सकते हैं moto का। realme का इतना बुरा बिल्कुल नहीं कहूंगा मैं, लेकिन जो specs हैं उसके अकॉर्डिंग मैं जाऊंगा moto की तरफ। और चलिए अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स के कुछ अदर specs के बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे moto के बारे में। इसमें आपको स्टीरियो स्पीकर देखने के लिए मिलता है विद डॉल्बी एटमॉस का साउंड के सपोर्ट के साथ में मिल जाएगा। उसके बाद में आपको थ्री पॉइंट फाइव एमएम का जैक इसमें देखने के लिए मिल जाता है। वेट इसके अंदर 192 ग्राम्स दिया गया है और I P fifty to की रेटिंग इसमें दी गई है, जिसका मतलब ये है थोड़ी बहुत पानी की छींटें लग जाए बस चला लेना, ज़्यादा कुछ मत करना। अगर हम बात करें realme की, तो उसमें भी आपको स्टीरियो स्पीकर देखने के लिए मिल जाएगा। थ्री पॉइंट फाइव एमएम का जैक आपको इसमें भी देखने के लिए मिल जाएगा और इसमें आपको वन एटी एट ग्राम वेट देखने के लिए मिलता है, लेकिन इसमें आपको I P fifty four की रेटिंग मिलती है। लेकिन इसके अंदर भी पानी की बूंदों से ही बचाना, बस ये है कि moto से दो चार बूंदें ज़्यादा लग सकती हैं, बस इतना फर्क है, ज़्यादा कुछ फर्क यहाँ पे नहीं है देखने के लिए। तो दोस्तों अभी आप लोगों ने दोनों स्मार्टफोन्स के specs साइड बाई साइड देख लिए हैं, अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन सा बेस्ट है। हालांकि मैं आपको भी आगे वीडियो में बताने वाला हूँ दोनों स्मार्टफोन्स के रैम के बारे में, स्टोरेज के बारे में और कौन सा वेरिएंट कितने रुपीज़ के अंदर आता है, कितने प्राइस के अंदर आता है, वो आपको बताऊंगा। और बाद में हम लास्ट में एक कंपेरिजन और करने वाले हैं, मतलब देखने वाले हैं कि कैमरा वाइज, गेमिंग वाइज और अगर हम बात करें ओवरऑल की तो कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। तो चलिए बात करते हैं इसके प्राइस की। स्टार्टिंग करते हैं realme से। इसमें आपको एक वेरिएंट देखने के लिए मिलता है छह एक सौ अट्ठाईस का, जिसका प्राइस है सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। realme के अंदर सेकंड वेरिएंट आपको देखने के लिए मिलता है आठ एक सौ अट्ठाईस का, जिसका प्राइस है सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। वहीं पर अगर हम बात करें moto की, तो यहाँ पे बेस वेरिएंट आपको देखने के लिए मिलता है आठ एक सौ अट्ठाईस, जिसका प्राइस है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। सेकंड वेरिएंट है बारह दो सौ छप्पन का, जिसका प्राइस है सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो भाई यहाँ पे moto ने मजे कर दिया प्राइस के अकॉर्डिंग भी, मतलब जिस प्राइस रेंज के अंदर वहाँ पे आपको छह सौ अट्ठाईस मिल रहा है realme के अंदर, moto के अंदर सेम उसी प्राइस में आपको बारह दो सौ छप्पन मिल रहा है यार, मतलब बारह जी बी रैम, दो सौ छप्पन जी बी इंटरनल स्टोरेज, मजा ही आ रहा। मतलब प्राइस के मामले में moto ने यहाँ पे कम्पीट कंपटीशन दिया है realme को और कुछ specs के मामले में भी बेहतर है। चलिए अब बात करते हैं हम आ, सबसे पहले कि आपको कौन सा स्मार्टफोन बाय करना चाहिए। देखिए मैं यहाँ पे specs के अकॉर्डिंग और अपना ओपिनियन आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले के मामले में। मैंने आपको बताया कि डिस्प्ले में ज़्यादा फर्क नहीं है, लेकिन जो थोड़ा बहुत फर्क है, जैसे मैंने आपको बताया कि realme की डिस्प्ले थोड़ी सी बड़ी है, थोड़ी सी आपको ब्राइटनेस अच्छी मिल जाती है, बस सिर्फ इतना फर्क है। तो उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको बता दिया कि भाई डिस्प्ले अगर हम specs के अकॉर्डिंग चलते हैं तो बेटर है realme की। अगर आप कंटेंट वगैरह ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो आप उसको ले सकते हैं। और उसके बाद अगर हम बात करें प्रोसेसर की तो बेस्ट निकल के आता है moto के अंदर। गेमिंग वगैरह करनी है आपको तो अच्छी बेहतरीन गेमिंग आप कर सकते हैं moto के अंदर। और अगर वहीं पर बात करें बैटरी की तो भाई बैटरी दोनों में सही है, ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है। एक के अंदर फास्ट चार्जिंग थोड़ी ज़्यादा है तो एक के अंदर बैटरी के एमएएच बढ़े हैं, तो वो आप अपने अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज उसके बाद बात करें cameras की, तो कैमराज जो ऑन पेपर चीज़ें दी गई हैं उसके अकॉर्डिंग बेस्ट कैमरा आपको निकल के आता है, जो बेस्ट कैमरा मिलता है वो मिलता है moto के अंदर, जो specs है उसके अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूँ। अगर हम बात करें भाई ओवरऑल बता दो कि ओवरऑल कौन सा स्मार्टफोन लें, तो ओवरऑल अकॉर्डिंग मैं आपको बताना चाहूँगा, रिकमेंड करना चाहूँगा आप moto ले सकते हैं, प्राइस भी कम है और specs काफ़ी अच्छे आपको देने के लिए मिल जाते हैं। अब यहाँ पे जो realme को पसंद करते हैं वो बिल्कुल भी बुरा ना माने, क्योंकि भाई मैं realme को बेकार नहीं बता रहा हूँ, specs अकॉर्डिंग सिर्फ आपको बता रहा हूँ। अगर आप moto को हटा देंगे realme देखेंगे तो शायद वो भी आपको अच्छा ही लगेगा, उसके अंदर भी इतनी बुराइयाँ नहीं है। लेकिन अब जब कंपेरिजन करते हैं तो आपको बताना होता है कि कौन चीज़ बेटर है। तो moto भी ठीक है, realme भी अपनी जगह ठीक है, लेकिन moto थोड़ा सा बेटर है अगर आप कंपेरिजन करते हैं तो। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आप लोगों से मुझे एक रिक्वेस्ट करनी है कि अगर आप लोग चाहते हैं ना, तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। और अगर आप लोग चाहते हैं किसी भी दो स्मार्टफोन का कंपैरिजन देखना तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो कमेंट बॉक्स में, क्योंकि हमारे चैनल पर डिमांड ऑन वीडियोस भी आती हैं। तो आप मुझे कमेंट कीजिए कि आप किन दो स्मार्टफोन्स का specs का साइड बाय साइड कंपैरिजन देखना चाहते हो। डेफिनेटली आपको चैनल में वीडियो देखने के लिए मिल जाएगी। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना। मिलूंगा आप लोगों से ऐसी किसी नेक्स्ट टेक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।